नमस्कार, आप देख रहे हैं Faridabad News. मैं धर्मेंद्र प्रताप सिंह। ये अम्मा हैं, हमारे साथ बैठी हुई हैं। देखिए इनको कितनी चोटें आई हैं, इनका शरीर काला पड़ गया है। इधर भी दिखाओ। ओहो हो, और कहीं चोट है अम्मा? दिखाओ। और ये चोट कैसे आई है सुनकर आप हैरान रह जाएंगे। इनके बेटे ने ही इनको पीटा है। पता नहीं कैसा नालायक बेटा है कि माँ को ही पीट रहा है। और हमने एक ऑडियो सुना है, उसमें गंदी गंदी गालियाँ दे रहा है इनको भी और इनकी बेटी को, यानी वो अपनी बहन को भी गालियाँ दे रहा है, इनको भी गंदी गंदी गालियाँ दे रहा है, जान से मारने की बात कर रहा है।
इनकी बहन डंड दूंगा अब, अब दूंगा डंड है या गणमरी की मैं।
तू चाहता क्या है ये बता। तू तू चाहता क्या है ये बता।
हाँ
तू चाहता क्या है ये बता।
या की बहन बताऊंगा बस में,
बे, बेफालतू में बेफालतू में
या राड़ी मारना जाऊं बस में।
क्यों मारना चाहे? आज तक तेरा साथ देती रही, यही गलती है ना या की?
हाँ यही गलती है कि मेरे साथ देती रही है रंडी, ऐसी रंडी को मैंने साथ लियो।
हाँ? न, हमें हमेशा यूं सोचती रही है तू आज सुधर जाए कल सुधर जाए, यही चाहती रही है ना अगली।
अब अपनी बहन सुधारी है क्या यहाँ पर जावे और उधर जावे, या की बहन बाहर निकल गो डकैती मारने चलो यहाँ पर होगा तो या चुद्दो मार रहा हूँ।
अच्छा।
चित्ती भी तेरी पट्टी भी तेरी है।
म, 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 मतलब ये घर का कलेश बुझने नहीं देगा तू? है
ना बुझो ना बुझेगो जब तक एक हाथ ना टहल लो ना बुझो।
कोई बात नहीं, न- अब तेरा इंतजाम हम करेंगे फिर, ठीक है ना?
करते करते वहां पे बाकी का फोन लग जाइयो, नहीं तो तुम्हारी बहन दे देखो
और मैं हाँ, हमारे हमारे को कोई फोन ना दिया तूने, समझ आई?
वो सब पता, वो सब पता लग जाएगी।
हाँ लगा लियो। तू तो तू तो ऐसे सबन का नाम लेगा तो सब तेरी बात में आ जाएंगे, ये बता।
हाँ ऐ चल अपनी माँ के यार के एक खत्म के बारे में बोल, जो तेरे मीठे प्यारे।
हैं? हाँ मेरे मीठे प्यारे। और जिस दिन जिस दिन जिस दिन जिस दिन हम आए ना वहां पे, उस दिन तेरा लास्ट दिन है।
हाँ जो तेरी बहन ने रो है ना उनका बोल। हाँ जो रोज तेरी माँ बहन ने उनका बोल, मोजा मत बोल।
मैं बता रही हूँ तेरे को, सुधर जा, अभी भी सुधर जा, अभी भी मौका है ना, अपना शरीर है तोड़वा और ज्यादा।
अरे जा जा चल।
आई बात समझ में तेरे? तेरी रिकॉर्डिंग इधर रह जाएंगी सबको।
इनसे बातचीत करते हैं, पूछते हैं ये कहाँ से आई हैं। क्या नाम है आपका अम्मा?
जानकी है मेरा नाम, Baselwa Colony से, ओल्ड फरीदाबाद से।
कहाँ से आई हैं आप? ओल्ड फरीदाबाद। ये किसने मारा आपको?
ये मेरे बेटा ने यशपाल ने मारा है मुझे।
कितनी उम्र है उसकी?
है पैंतीस छत्तीस साल का।
क्यों मारता है आपको?
वो कभी चक्कू छुरी उठावे, कभी दरांत लेके भगे और नशा करे, चोरी चकारी करता डोले।
हम्म। अच्छा, चोरियां करता है, नशा करता है।
तुझसे हाँ मेरे को जो मारे कि मैं मना करती हूँ ऐसा काम मत कर, गंदा काम मत कर।
आपको क्यों मारता है?
तो कहता है कि तू दे खर्चा, मेरे को नहीं करने देती है, तो मैं कहाँ से दूँ खर्चा उसे?
हम्म।
मैं अपने पेट जाने कैसे भर रही हूँ।
अभी ये चोटें कब मारी आपको?
ये चोट मेरे मारी है रात को उसने।
अभी हमने एक ऑडियो सुना है जिसमें वो गंदी गंदी गालियां दे रहा है। किससे बातचीत हो रही उसमें?
मेरी लड़की से, उषा से।
कहाँ रहती है वो?
वो पंजाब में रहती है, लुधियाना में।
वो क्या कर रही थी कि वो गालियां देने लगा? समझा रही थी क्या?
वो समझाती है, वो समझ नहीं मानता है और उल्टी गालियाँ देता है।
हम्म हम्म हम्म। तो आपको डर है कि आपके साथ कुछ गलत हो सकता है?
वो बहन गलत हो सकता है मेरे साथ, जब चक्कू छुरी रख रख के सोवे, ईंट पत्थर न मारे फेंक फेंक के।
वो वो कह रहा था किसी को मार देंगे तभी बात बनेगी। किसको मारने की बात कर रहा है आपको?
हाँ, हम दोनों उनको मारने के, छोटे लड़का को और मेरे को।
आपका ये लड़का इधर आ जा भाई, बैठ जा।
हाँ।
क्या नाम है?
अशोक जी।
आपको भी मारता पीटता है?
हाँ जी, पहले भी मेरे गर्दन पे भी उस तरह मार चुका है वो।
हाँ।
एक वीडियो जो आई है आपके साथ वो मारपीट की गई है, उस तरह मारा है आपको?
हाँ जी हाँ जी पहले हाँ जी पहले उस तरह मारा था मेरे गर्दन पे।
हम्म
अब दोबारा छुरी चक्कू लेके डोल रहा है।
हम्म और कितने बेटे बेटियां हैं आपके?
अब मम्मी को भी डर।
मेरे पांच बेटा हैं, तीन बाहर रहते हैं किराए पे, दो लड़ बेटी की शादी हो गई दोनों उनके।
हम्म बेटियों की शादी हो गई? तीन लोग बाहर क्यों चले गए? घर अपना है आपका, मकान अपना है?
जगह भी कम है, पांचन के कहाँ गुजारो है।
हम्म तो अब इस बेटे के खिलाफ क्या कार्रवाई चाहते हो जो आपको पीटता है, यशपाल?
ये पीटता, मुझे डर है, अपने खतरा है मुझे कि मार देगा मेरे बच्चे को भी और मुझे भी।
हम्म कौन सा थाना पड़ता है?
ओल्ड फरीदाबाद का।
वहाँ गए थे आप?
हाँ गए।
क्या कहा उन्होंने?
वो कुछ नहीं करते हैं उसका, मेरे भगा देते हैं साथ के साथ।
हम्म तो कार्रवाई नहीं कर रहे हैं। अभी आपने सुना होगा नहर पार भारत कॉलोनी हनुमान नगर में कुछ दिन पहले एक वारदात हुई थी।
कार्रवाई किसी ने
एक इसी तरह से सनकी और नशे के आदी बेटे ने अपने माता पिता की हत्या कर दी थी कैंची से गोद गोद कर। अब इनको डर है कहीं इनके साथ भी ऐसी ही वारदात ना हो जाए। जो मैंने कॉल रिकॉर्डिंग सुनी है उसमें वो बहुत गुस्से में है इनका लड़का यशपाल, और गंदी गंदी गालियाँ इनकी बेटी को भी देता है और इनको भी देता है, और ऐसी गंदी गालियाँ सुनकर आपको शर्म आ जाएगी। अब ये पुलिस से चाहती हैं उसको पकड़े, उसको गिरफ्तार करे, उसको जेल भेजे। आपकी ज़िंदगी को उसने नरक बना दिया होगा।
नरक बना दिया, मेरा सारा घर बर्बाद कर दिया उसने। इतने फोड़, इसे फोड़, इसे तोड़, किवाड़
हम्म
सारा सामान तोड़ दिया जी।
तोड़ दी मेरी, सारा सामान मेरा बेच दिया उसने।
हम्म हम्म
खाने का सामान तक फेंक दिया सारा।
आप जाकर देखो मेरे कुछ भी नहीं है घर में, ऐसे खाली पड़ा है मकान।
हम्म चोरियां भी करता है दूसरों के घरों में, वो भी आते होंगे ताने लेकर।
वो किसी चीज, हाँ, किसी चीज़ को नहीं छोड़ता है। वो भी ताने लेके आवे, यही तो परेशानी है। मैं कहूँ तो
हम्म
दस दस लोग आते हैं घर पे।
फिर मेरे को मारने को चढ़े हैं।
हम्म हम्म
कोई आवे कहने को भाई हमारी बदनामी मत करा, तो तू दे मेरे को खर्चा, मैं कहाँ से दूँ बता।
हम्म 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 हम्म। तो आप लोग देख रहे हैं बहुत परेशान है माँ है, और इनके बेटे ने ही इनका जीवन नरक बना रखा है। गालियाँ देता है, मारपीट करता है। चोट आपने देख ही ली होगी, फिर से दिखाइए अम्मा। देखिए कितनी चोट आई है, शरीर नीला पड़ गया है।
जगह जगह चोट है। अब देखते हैं ओल्ड थाना पुलिस इस मामले में क्या कार्रवाई करती है।
जगह जगह चोट है।
इनकी मांग है सख्त से सख्त कार्रवाई हो। अगर समय रहते कार्रवाई होगी तो हनुमान नगर वाली घटना दोहराई नहीं जाएगी, अदरवाइज़ कुछ भी हो सकता है।
नहीं होएगी मेरे साथ।
पुलिस को सावधान रहना चाहिए और ऐसे अपराधियों के खिलाफ कार्रवाई करनी चाहिए। इनकी भी यही मांग है। Faridabad News से धर्मेंद्र प्रताप सिंह, नमस्कार।